बीते दो वर्षों से एसटी कर्मचारी अपने वेतन भत्तों को बढ़ाने के लिए राज्य शासन से मांग कर रहे हैं, लेकिन फिर भी कोई सुनवाई नहीं की जा रही है। सूत्रों की माने तो प्रदेश में करीब बयानवे हजार एसटी कर्मचारी हैं।
अगर वेतन भत्ता बढ़ाया जाता है तो करीब पंद्रह करोड़ रुपए का खर्चा आएगा, इसलिए फिलहाल मामले को अटकाया जा रहा है। लेकिन कुछ कर्मचारियों को डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस से आशा है कि वे उन्हें न्याय जरूर दिलवाएंगे। उल्लेखनीय है कि एसटी कर्मचारी अपनी कई मांगों को लेकर वर्षों से आवाज उठा रही हैं। इनमें सभी कर्मचारियों का नियमितीकरण के साथ वेतन चौंतीस फीसदी महंगाई भत्ता बढ़ाने की मांग प्रमुखता से शामिल है। तो वहीं सूत्रों की माने तो अभी सरकार की नजर एसटी महामंडल घाटे में चल रहा है। हालांकि corona काल के बाद उसकी आय में सुधार आया है। दीपावली के आसपास अतिरिक्त बसें चलाकर महामंडल ने अच्छी कमाई की थी, लेकिन सरकार की नजर में ये राजस्व पर्याप्त नहीं है। वहीं अधिकारियों का कहना है कि जो रकम एसटी की बसों से आ रही है वह सिर्फ संचालन के लिए पर्याप्त है। बजट की कमी के कारण इलेक्ट्रिक बसों की खरीदी में भी देरी हो रही है। INBCN NEWS के लिए कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।